दोस्तों पनीर से बनी डिश सभी को पसंद आती है फिर वो चाहे बड़े हो या बच्चे और पनीर की निट्रिशन्स वेलू भी बहुत होती है और आज हम आपको बताने जा रहे हैं पनीर से बनाई गई एक डिश पनीर पसंदा पनीर पसंदा बनाने के लिए समगरी नोट कर लें पनीर आधा किलो बेशन दो चम्मच बटर एक चौथाई कप जीरा एक चम्मच बारी कटा अधरक एक चम्मच पानी निचोड़ा दही एक कप फल्दी एक चौथाई चम्मच धनिया पाउडर दो चम्मच नमक स्वादा लाल मिर्श पाउडर आधा चम्मच गरम मसाला एक चौथाई चम्मच बीच से कटी हरी मिर्श तीन पानी एक से डेड़ कप बारी कटी धनिया पती एक चम्मच मलाई दो चम्मच अब बनाने की विधी नोट कर लें पनीर को चौड़े टुकडों में काट लें पैन में उसी बटर में जीरा डाले और कुछ तेर बार अध्रक डालकर भूने जब अध्रक का रंग बदलने लगे तो पैन में बेशन डालकर दो मिनट भूने अब पैन में दही, फल्दी, धनिया पाउडर, नमक, लाल मिर्श पाउडर और गरम मसाला डाले मद्धिम आज पर तेल के अलग होने तक भूने, हरी मिर्च और पानी डाले, ग्रेवी में जब उबाल आने लगे तो आज धीमी कर दे, पनीर के टुकडों को ग्रेवी में डाले, दो मिनट तक और पकाएं, क्रीम से सजाएं और गरमा गरम पेश करें